Hey everyone, welcome to Brahmastra और मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर Aman Sharma. ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप लोग prelims 2023 का एग्ज़ाम देने वाले हो, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप 20 मार्क्स एक्स्ट्रा गेन कर सकते हो अपने प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के अंदर। और ये चीज़ मैं आपको विद प्रूफ कहता हूँ। विद प्रूफ कैसे? क्योंकि अभी जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ वही सेम चीज़ मैंने prelims 2022 के लिए करी थी, जिससे 8 सवाल, 8 क्वेश्चंस डायरेक्टली आपको प्रीलिम्स में देखने को मिले थे, मतलब डायरेक्टली 16 मार्क्स। हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, जो yojna magazine आती हैं उनको थोड़ा सा डिकोड करने की कोशिश करेंगे। ये पूरी 3 वीडियोस की सीरीज़ होगी जिसके अंदर थोड़ी सी मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी। इस वाली वीडियो के अंदर आप लोगों को जनवरी 2022 से लेकर जून 2022 तक की जो yojna magazine के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आए हैं जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के अंदर आ सकते हैं, उनके बारे में जानकारी मिलेगी और उसी हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा बेहतर बना पाओगे। बिना किसी देरी के मैं आज के सेशन को स्टार्ट करता हूं। Do not forget कि आप लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब भी कर देना। शुरू करते हैं दोस्तों। yojna magazine जनवरी 2022 की जब आप लोग उठाते हो तो टाइटल था आज़ादी का अमृत महोत्सव। वैसे भी हम लोग आज़ादी का अमृत महोत्सव बना रहे हैं from 75 years of Indian independence to 100 years of Indian independence. और यहाँ पर हमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इसके पहले ही आर्टिकल में देखने को मिलते हैं। वो हैं आपके PSLV, GSLV, in space, NSIL, NavIC, Gaganyaan, Aditya L1 और क्रायोजेनिक इंजन। तो ये जितने भी टॉपिक्स हैं ये आप लोगों ने ऑलरेडी कर, करी, करी हैं, मेरे साथ भी करे हैं या कहीं से भी आपने पढ़े हैं तो ये आपने पढ़े होंगे। ठीक, PSLV, GSLV are launch vehicles. PSLV हमारा थर्ड जनरेशन 4 स्टेजेस वाला लॉन्च व्हीकल है। जीएसएलवी हमारा fourth generation 3 stages launch vehicle है। इन स्पेस हमारी देश की एक ऐसी नई एजेंसी बनाई गई है जिसका मेन काम है प्राइवेट सेक्टर और इसरो के बीच में एक ब्रिज का काम करना। एनएसआईएल का मेन मकसद है कमर्शियल आर्म के रूप में आया है ये हमारी इसरो की, जिसका मेन मकसद है पीएसएलवी और एसएसएलवी को प्रमोट करना। नाविक हमारे देश का आईआरएनएसएस है। गगनयान हमारे देश का पहला क्रूड स्पेस मिशन होने वाला है, जहां पर हम लोग लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर 5 से 7 दिन हमारे देश के 3 एस्ट्रोनॉट्स को रोकने वाले हैं। आदित्य एल वन हमारा एक प्रपोज्ड मिशन है, जिस मिशन के अंदर we will be studying sun's atmosphere and everything about the sun. और एल वन इसीलिए क्योंकि इसको लग्रांजे 1 पॉइंट के अंदर लॉन्च किया जाएगा। लग्रांजे 1 क्या होता है गाइस? देखो, दो मास की मान लो बॉडी है, ये बड़ा मास है, छोटा मास है, इन दोनों के बीच में 5 ऐसे पॉइंट होते हैं जो पांचों पॉइंट में तीसरी बॉडी बैलेंस कर सकती है। तो ऐसे पांच पॉइंट होते हैं। जो एल वन होता है वो इन दोनों बॉडीज़ के जो बीच में पॉइंट होता है उसको हम लोग एल वन कहते हैं। मतलब बीच में एक, एक पॉइंट होता है जहाँ पर, जैसे मान लो ये एक बॉडी है, ये एक बॉडी है, बीच में एक पॉइंट होगा जहाँ पे दोनों की ग्रेविटेशनल पुल बैलेंस हो जाएगी, इसको हम लोग लैग्रांजे वन कहते हैं। इसी तरीके से जैसे यहाँ पे एल वन है, यहाँ पे होता है एल टू, इस तरफ होता है एल थ्री, इस तरफ होता है एल फोर एंड इस तरफ होता है एल फाइव। तो इस तरीके से लैग्रांजिया पॉइंट्स होते हैं। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, आप लोग लिख लेना। इसके बाद जब हम लोग अपनी अगले आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं जनवरी 2022 की yojna पे, तो मॉडर्न इंडिया पर्सपेक्टिव से हमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को मिलती हैं। जैसे यहाँ पर इकोनॉमिक स्वदेशी को लेकर आर सी दत्त, दादा भाई नारोजी, एम जी रानाडे और गोपाल हरि देशमुख जी के बारे में बात की गई है। तो ये चारों ही नाम आपको याद रखने हैं, आर सी दत्त जी का, दादा भाई नारोजी का, एम जी रानाडे जी का और गोपाल हरि देशमुख जी का। ये चारों ही नाम आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे इस वाले छोटे से आर्टिकल के अंदर बताया गया that the announcement of the partition of Bengal unleashed a surge of nationalism and rekindled the Bengali entrepreneurial spirit. जो मेंबर्स थे टैगोर फैमिली के, इंक्लूडिंग रविंद्रनाथ टैगोर जी और सतीश चंद्र मुखर्जी जी की जो डॉन सोसाइटी थी, और भी बहुत सारे लोग थे जो कि स्वदेशी फेयर ऑर्गेनाइज करते थे। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ पता लगी कि Dawn society belonged to Satish Chandra Mukherjee. ठीक, इसके साथ साथ नेशनल एजुकेशन मूवमेंट 1905 से लेकर 1938 के बीच में नेशनल एजुकेशन मूवमेंट चली, जिसने कॉलेजेस और स्कूल्स को स्टैब्लिश किया हमारे देश के अंदर। और यहाँ पर Jadavpur university played a very important role. इसके अंदर जो साइंटिस्ट थे हमारे देश के, पीसी रे और जेसी बोस, वो उस समय पे one of the famous scientist थे और उनकी अचीवमेंट को लेकर हमारे देश के लोग बहुत गर्वान्वित महसूस करते थे। इसके साथ साथ दोस्तों, एक मैगजीन थी जिसने ग्रेटेस्ट स्वदेशी इवेंट ऑफ 1906 कहा था जगदीश चंद्र जी के प्लांट रिस्पॉन्स एक्सपेरिमेंट को। नाउ डायरेक्टली prelims में सवाल आ सकता है कि what was the greatest swadeshi event of 1906, और अगर ऐसा सवाल आता है तो आप यहाँ पर डायरेक्ट आंसर लिख सकते हो कि जगदीश चंद्र बोस जी का जो प्लांट रिस्पॉन्स एक्सपेरिमेंट था उसको ग्रेटेस्ट स्वदेशी इवेंट बोला गया है 1906 का।
नो, इसके बाद फरवरी 2023 की जो आपको मैगजीन देखने को मिलती है वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के ऊपर फोकस करती है। और यहाँ पर जो पहला आर्टिकल है वो बात करता है नीट के बारे में। Guys, NEET is important. National Educational Alliance for Technology 3.0, ये क्या है? ये एक सिंगल प्लेटफॉर्म है जो कि बेस्ट डेवलप्ड एडटेक सॉल्यूशंस और कोर्सेज प्रोवाइड करता है हमारे देश के स्टूडेंट्स को। नीट के अंदर एजुकेशनल सेक्टर की जो सबसे बेहतरीन टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशंस हैं, सॉफ्टवेयर्स हैं, कोर्सेज हैं, उन सबको इन्वॉल्व किया गया है। These solution use artificial intelligence for a personalized and customized learning experiences. NEET के अंदर जो बहुत सारी करीबन 58 इंडियन एडटेक और ग्लोबल एडटेक स्टार्टअप्स हैं जो कि ऑन बोर्ड हैं, जो 100 से ज़्यादा कोर्सेज और ई लर्निंग चीज़ें प्रोवाइड कर रही हैं। तो आज के टाइम में जो डिजिटल इंडिया फ्रेमवर्क है उसमें NEET is playing a very important role in minimising the learning loss, है ना भाई, कोई भी व्यक्ति पढ़ाई में पीछे ना छूटे, तो नीट इंपॉर्टेंट है, इसको एक बारी आप लोगों ने देख लिया। तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के बारे में अगर हम लोग बात करें, एनईपी 2020, तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 बहुत ज़रूरी है। यू ऑल नो, बेसिक चीज़ें तो देखो आपको खुद ही करनी है, यहाँ तो मैं बस आपको थोड़ा डी डिकोड करके दे रहा हूँ। तो एनईपी 2020 का आपको सबसे पहले टारगेट ईयर याद रखना है। इसका टारगेट ईयर है 2040, 2040 इसका टारगेट ईयर है। मेन मकसद है इसका कि हमें यूनिवर्सलाइज करना है स्कूल एजुकेशन को, हमें 100% ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो अचीव करना है प्री स्कूल से लेकर सेकेंडरी लेवल तक बाय 2030। गाइस 2030 तक, 2030 तक पहला यहाँ पर हम लोगों को प्री स्कूल से लेकर सेकेंडरी लेवल तक कामयाबी हासिल करनी है, ठीक, ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो हासिल करनी है। और हायर एजुकेशन के अंदर हमारा गोल है कि फिफ्टी परसेंट, 50% का हायर एजुकेशन के अंदर ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो हो, और ये हमें 2035 तक अचीव करना है, ठीक है। We need to achieve it till 2035। Guys अब मैं आपके लिए जूम कर रहा हूँ, आप लोग ना यहीं पे ही पॉज करोगे, पॉज करके जो ये चीज़ें हैं उनको एक बार ही देखोगे कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के ये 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, जैसे हर बच्चे की कैपेबिलिटी उभारना, लिटरेसी और न्यूमरेसी पे काम करना। यहाँ पर कोई हार्ड सेपरेशन नहीं होगा आर्ट साइंस के बीच में, करिकुलर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के बीच में, वोकेशनल एकेडमिक स्ट्रीम्स के बीच में, ऐसा हम लोग कोई स्ट्रिक्ट सेपरेशन नहीं रखेंगे।
इसके साथ साथ मल्टीलिंगुअलिज्म प्रमोट किया जाएगा, लोकल लैंग्वेजेस प्रमोट की जाएगी, बच्चों में एथिकल कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ डेवलप की जाएंगी, टीचर ट्रेनिंग के ऊपर ध्यान दिया जाएगा, करिकुलम इस तरीके से डिज़ाइन होगा कि हर बच्चे की जो एजुकेशन है वो प्रैक्टिकल नेचर पे हो, एजुकेशन को एज अ पब्लिक सर्विस लिया जाएगा और India as a history, India as a rich cultural heritage के बारे में हर एक बच्चे को बताया जाएगा। तो ये कुछ फीचर्स हैं नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के। ठीक now guys moving on, national education policy से रिलेटेड आपको और भी चीज़ें yojna magazine में मिलती हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। पॉज करो, थोड़ा सा आपको टाइम खर्च करके ये वाली सारी की सारी चीज़ें आपको कवर अप करनी है। नाउ गाइस, ये हमारे देश के अंदर जो प्रोग्राम करंटली चल रहा है जिसको हम लोग समग्र शिक्षा के नाम से जानते हैं, उसके अंदर तीन इंपॉर्टेंट चीज़ों को सबज्यूम किया गया है। एक है हमारी सर्व शिक्षा अभियान, फिर है हमारी राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान और हमारी है टीचर एजुकेशन। याद रखना, सर्व शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान और टीचर एजुकेशन, इन सबको समग्र शिक्षा के अंदर हम लोग ले आए हैं। मेन मकसद यही है to enhance access, promote equity through the inclusion of disadvantaged group and weaker section, improve the quality of education for all. Central और स्टेट गवर्नमेंट दोनों ही इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए पूरे जोरों शोरों से काम कर रही हैं। दोस्तों, right of children to free and compulsory education act 2009 ये भी मैंडेट करता है कि गुड क्वालिटी एजुकेशन हमें प्रोवाइड करनी है with standards and norms specified in this particular act. Section 29 right to education act का बात करता है कि एक एक एकेडमिक अथॉरिटी भी होगी जो कि अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट द्वारा नोटिफाई की जाएगी, जो कि करिकुलम और इवेल्युएशन प्रोसेस को आसान बनाएगी। Education is a very important part of your of our sustainable development goal, जो हमें 2030 तक 2030 तक पूर्ण करने हैं, पूरे करने हैं। यहाँ भी आपको नीचे दो आर्टिकल देखने को मिलेंगे, इनको भी आप लोग पॉज करके एक बारी रीड आउट करोगे, ज़्यादा समय नहीं लगेगा दोस्तों, बट 20 मार्क्स हैं तो सब कुछ है, है ना। इसी के साथ साथ we have national initiative for school head and teachers holistic advancement, जिसको हम लोग निष्ठा के नाम से जानते हैं। ये समग्र शिक्षा के अंदर जो हम लोग टीचर ट्रेनिंग की बात कर रहे हैं ना, उसी का ही प्रोग्राम है निष्ठा। और यहाँ पर एनसीईआरटी और नेपा एक इम्पॉर्टेंट रोल निभाएंगे। दोस्तों एक चीज़ और कि एनसीईआरटी ने विद्या प्रवेश नाम का एक तीन महीने का three months play based school preparation module prepare किया है, ठीक, जो कि निपुण भारत के अंदर वर्क कर रहा है, जिससे कि जो बच्चे क्लास वन के अंदर जा रहे हैं उनको तीन महीने के इस play based school preparation module के अंदर उनको चीज़ें सिखाई जाएंगी। नव इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए निपुण भारत को भी समझना। दोस्तों, Nipun Bharat is national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy. NIPUN, national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy, इसको 2021 के अंदर लॉन्च किया गया था, जिससे कि हर एक बच्चा जिस जो कि एज थ्री से नाइन के बीच में है उसके पास फाउंडेशन लिटरेसी और न्यूमरेसी की अच्छी जानकारी हो। और इसका टारगेट ईयर है 2026 टू 2027। ठीक, जो ग्रेड थ्री का बच्चा है उसको यहाँ पर इतनी जानकारी हो लिटरेसी और न्यूमरेसी की कि वो अपना काम आगे कर पाए। इसके साथ साथ यहाँ पे बाल वाटिका से लेकर ग्रेड थ्री तक फोकस किया जाएगा कि हर एक बच्चे के पास good health, well being, effective communication और मतलब अपने एनवायरनमेंट को मजबूत बनाने के लिए, अपने फ्यूचर को मजबूत बनाने के लिए जो भी कैपेबिलिटीज़ चाहिए वो उस बच्चे के पास हो। दोस्तों, मार्च की yojna पे अब हम लोग मूव ऑन करते हैं। मार्च की yojna बड़ी इंटरेस्टिंग, भाई आपको पता ही है कि बजट आता है तो उसमें बहुत सारी नई नई चीज़ें आती हैं। अब आपके लिए जो इम्पोर्टेंट है वो तो करंट वाला बजट है, तेईस चौबीस वाला है, बट बाईस तेईस में भी कुछ चीज़ें हैं जो आपको पढ़नी है। जैसे देखो, बाईस तेईस का जो बजट है वो फोकस करता है चार पिलर पे, एक पीएम गति शक्ति पे, इंक्लूसिव डेवलपमेंट पे, productivity enhancement and investment, sunrise opportunity, energy transition and climate action of investment. तो दीज आर द थिंग्स जिसके ऊपर फोकस करता है। अब इस आर्टिकल में हमें तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मिलते हैं, एक है पीएम गति शक्ति, दूसरा है पीएम डिवाइन और तीसरे हैं डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स। ठीक, डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स। नाउ जो गति शक्ति है, जो पीएम गति शक्ति है, उसके बारे में हमें आगे काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। जैसे what is PM Gati Shakti है क्या? PM Gati Shakti is national master plan for multi modal transportation, है ना। इसको ministry of commerce and industries ने लॉन्च किया था, जिसके अंदर 16 मंत्रालयों को इंटीग्रेट किया जा रहा है in planning and coordinating implementation of infrastructure connectivity projects. इसके साथ साथ और भी कोलैबोरेशन इसके अंदर किए जा रहे हैं, जैसे geographic information system based enterprise resource planning platform बनाया गया है, जिसको Bhaskaracharya national institute for space application and geo informatics के साथ हम लोगों ने डिज़ाइन किया है। पीएम गति शक्ति के अगर आप लोग मेन पर्पस के बारे में बात करो तो भाई मेन पर्पस यही है कि जो हमारे देश की लॉजिस्टिक कॉस्ट है उसको हमें कम करना है। ठीक है, जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, जो लॉजिस्टिक कॉस्ट है, उसको हमें कम करना है। और इसके साथ साथ आगे आने वाले चार सालों के अंदर इसकी मदद से कॉस्ट सेविंग तो होनी है, ग्राउंड लेवल पे काम भी होना है और बहुत सारी नौकरियाँ भी जनरेट होनी है। Let me tell you one more important fact कि हमारे देश का जो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन है उसको भी हम लोगों ने पीएम गति शक्ति के अंदर ही सबज्यूम कर दिया है। और आपने ये सारी चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी कवर कराई हैं। ठीक है, इसके अंदर ग्यारह इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स और दो डिफेंस कॉरिडोर्स भी खोले जाएंगे। ठीक, चलिए guys, Bharat Mala project you all know, उसके अंदर जम्मू कश्मीर की सबसे ज़्यादा लेंथ है, लेंथ ऑफ रोड्स जो हम लोग बना रहे हैं, इंक्लूडिंग दी लद्दाख रीजन। फिर आप देखो नागालैंड है, मिजोरम है, मेघालय है, असम है, मणिपुर है, त्रिपुरा है। टोटल टू टू सेवन फोर किलोमीटर्स की जो सड़क है, रोड है, वो बनाई जा रही है भारतमाला प्रोजेक्ट के अंदर। ठीक, चलिए मूविंग ऑन गाइस, वापस से फर्स्ट न्यूज़ इस पे आते हैं। तो यहाँ पर अब पीएम डिवाइन, जो सेकंड मैंने आपको एक इम्पोर्टेंट टॉपिक बताया था इसके अंदर पीएम डिवाइन, वो किस चीज़ के काम करता है ना। सबसे पहले तो इसकी फुल फॉर्म देखो, DevINE, D E V I N E, it is Prime Minister's Development Initiative for North Eastern Region. मतलब डायरेक्टली नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के ऊपर यहाँ पर फोकस किया जा रहा है। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सेक्टर मतलब होता है कि हंड्रेड परसेंट फंडिंग जो होगी वो सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, सीजी देगी। ठीक, PM DevINE north eastern region को प्रमोट करने के लिए है and it is in the spirit of PM Shakti only. इसके अंदर जो पैसे जाएंगे वो पीएम शक्ति के थ्रू ही इम्प्लीमेंट किए जाएंगे। वहाँ के युवाओं को, महिलाओं को लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड की जाएगी। इसके साथ साथ यहाँ पर पीएम डिवाइन के अंदर सोशल डेवलपमेंट के ऊपर ध्यान दिया जाएगा और जो भी गैप्स हैं नॉर्थ नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में उनको फुलफिल करने की कोशिश की जा रही है। ठीक ना, थर्ड जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है digital banking units, the DBU. Now what are DBU? हमारे देश में सेवेंटी फाइव, हमारे देश में सेवेंटी फाइव नए डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स खोले जाएंगे। ऐसी रिसेंटली भारत सरकार ने डेडिकेट किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बोला कि सेवेंटी फाइव डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स को सेवेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट्स को हम लोग देंगे यूनियन बजट के अंदर। नाउ दीज आर, आप ये कह सकते हो these are on point banks.
जो कि शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक एस्टैब्लिश करेगा, जिस जहाँ पर जिन जिन छोटे छोटे कियोस्क के अंदर बेसिक डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर होगा जिसकी आम आदमी को अक्सर ज़रूरत पड़ती है। और यहाँ पर लोगों को जो कि इतने डिजिटली सक्षम नहीं हैं, they are not digitally that aware, they are not tech savvy, उनकी मदद की जाएगी कि वो भी डिजिटल बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकें। ये इसका मेन मकसद है, ठीक है, कि हर एक नूक और कॉर्नर में डिजिटल बैंकिंग की फैसिलिटी पहुंच पाए। ठीक, आगे बढ़ते हैं गाइस। इसी वाली yojna के अंदर कुछ और चीज़ें। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम नीति आयोग ने 2018 के अंदर लॉन्च किया था, जिसका मेन मकसद है कि 112 इंडिया के जो सबसे डेवलपमेंटली चैलेंज्ड डिस्ट्रिक्ट्स हैं, चाहे वो हेल्थ एंड न्यूट्रिशन के टर्म में हो, एजुकेशन के टर्म में हो, एग्रीकल्चर वाटर रिसोर्स के टर्म में हो, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर के टर्म में हो, फाइनेंशियल इंक्लूजन या स्किल डेवलपमेंट के टर्म में हो, उनके ऊपर हम लोगों को फोकस करना है। एक और चीज़ कि भाई भारत देशम एक पोयम है, सुब्रमण्यम भारती जी ने लिखी थी। उन्होंने, आप ध्यान से देखो, उन्होंने ये बात करी थी कि एक्सेस वाटर जो बंगाल के थ्रू फ्लो होता है उसका इस्तेमाल सेंट्रल इंडिया के अंदर क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए कर सकते हैं। कितनी बड़ी चीज़ है, ठीक, कितनी बड़ी चीज़ है। 1921 में वो लिख गए रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट के बारे में, और इवन हमारे कुछ इंस्क्रिप्शंस में, कुछ टेक्स्ट में लिखा हुआ है इंटर लिविंग प्रोजेक्ट्स के बारे में, और ऐसा हुआ भी करता था कुछ राज्यों के अंदर। तो this is a good thing guys. कौन कौन से इंडेसेस नीति आयोग निकालती है? Indices launched by NITI Aayog, ध्यान रखना, composite water management index, India innovation index, export competitiveness index, school of education quality index, state health index और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स। ठीक, इसके साथ साथ एमएसएमईज की ग्रोथ के लिए, एमएसएमईज की ग्रोथ के लिए काफ़ी सारी चीज़ें भारत सरकार कर रही है। ठीक, जैसे सरकार उद्यम पोर्टल लेकर आई, ई श्रम लेकर आई, एन असीम पोर्टल लेकर आई, E C L G S facilities लेकर आई, है ना, एम्प्लॉयज क्रेडिट गारंटीज स्कीम लेकर आई, फिर एक रैंप प्रोग्राम सरकार लेकर आई। ना यहाँ पर रैंप प्रोग्राम के बारे में जानना is important for you all. मैंने आपको पहले भी बताया है मेरी प्रीलिम्स एनरिचमेंट कोर्स वाली क्लासेस के अंदर, और इसमें भी आप लोग ध्यान से सुनोगे। रैंप स्कीम एमएसएमई के लिए लॉन्च की गई है। ठीक, रैंप स्कीम प्रधानमंत्री जी की इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल की रिकमेंडेशन पे लॉन्च हुई थी। इसको वर्ल्ड बैंक असिस्ट कर रहा है, फंड कर रहा है। इसका मेन मकसद क्या है? मेन मकसद यही है कि strategic investment plans MSME sector के अंदर बनाए जाएं ठीक, जिससे एमएसएमई की मार्केट और क्रेडिट एक्सेस आसानी से हो, एमएसएमई के गवर्नेंस अच्छा हो, जो डिलेड पेमेंट का इशू एमएसएमई के अंदर चलता था वो आसान हो। ठीक, फंड फ्लो रैंप प्रोग्राम के थ्रू कराया जाएगा एमएसएमई की तरफ। याद रखना, रैंप प्रोग्राम के अंदर हम लोग एमएसएमई इंडस्ट्री को रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं post Covid nineteen. Post Covid nineteen UK Sinha committee, KV Kamath committee, PMEAC ने इसकी रिकमेंडेशन दी थी। सेंटर स्टेट कोऑपरेशन बढ़े, लिंकेज बढ़े, जिससे एमएसएमईज का काम आसान हो। किसके अंदर? रैंप के अंदर। Moving on guys, digital banking units के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया है, ठीक है। तो digital banking units will provide an opportunity to offer newer services in rural areas and will boost transaction through digital platforms. ठीक, this will be paperless and end to end encrypted services, जिससे कि बिजनेस आसान होगा और ट्रांजैक्शन इंस्टेंट हो पाएगा। इसके साथ साथ guys, CBS, core banking solution, CBS important system, CBS banking के अंदर कोर बैंकिंग सॉल्यूशन नेटवर्क है बैंक ब्रांचेस का, जो कि कस्टमर्स को अलाउ करता है कि कस्टमर्स अपने बैंक अकाउंट्स को मैनेज कर सके और बैंकिंग फैसिलिटी हर एक व्यक्ति को पूरी की पूरी दुनिया में हर एक जगह पर मिल सके। तो CBS is a facility wherein all branches of bank, a financial institution or any similar organization gets connected through the internet. Customer is not required, it thus not required to make transactions from any definite or fixed point. आप जो आप अपने मोबाइल से इजीली पैसे एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर पाते हो ना, वो भी सीबीएस की वजह से ही होता है, कोर बैंकिंग सॉल्यूशंस की वजह से ही होता है। ठीक, इसी की मदद से हमें मिल पाती है। डू you know के अंदर इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के बारे में बात हुई। दोस्तों, 2023 वाले वर्ष को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में डिक्लेयर किया गया। मिलेट्स, जिनको हम लोग पॉपुलरली कोर्स ग्रेन्स के नाम से जानते हैं, स्मॉल सीडेड ग्रासेस, ठीक। और इम्पॉर्टेंट बात क्यों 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 मिलेट्स के ऊपर हम लोग आज इतना फोकस कर रहे हैं? Because they have high nutritive value, चाहे प्रोटीन हो, फाइबर हो, विटामिन हो, मिनरल्स हो। इसके साथ साथ ये क्लाइमेट रेजिलिएंट होते हैं। इवन हार्श से हार्श वेदर कंडीशन के अंदर, रिसोर्स पुअर कंडीशन के अंदर भी ये अपना काम कर सकते हैं। फिर आज क्योंकि देखो फूड सिक्योरिटी का बहुत बड़ा मुद्दा है, तो उसको भी सॉल्व कर सकते हैं। सोशियो इकोनॉमिक और कल्चरल फैक्टर्स में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। इसीलिए इंडिया की रिकमेंडेशन पे यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 2023 वाले साल को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट के रूप में डिक्लेयर किया। और उसके बाद लगातार हमारे देश में अलग अलग प्रपोजल्स आ रहे हैं कि हम लोग बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेट सेक्टर के अंदर देंगे।
जैसे हम लोग वोकल फॉर लोकल कर रहे हैं, काफ़ी स्टेट्स को प्रमोट किया जा रहा है जो वाटर इंटेंसिव है कि आप भाई उन क्रॉप्स की तरफ आगे बढ़ो जो आप ग्रो कर सकते हो, और millets are one of the biggest alternative. ठीक, तो मिलेट्स एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट आपके प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए। दोस्तों अप्रैल 2022 की yojna की तरफ आगे बढ़ते हैं। फोकस कर रही थी ये फिनटेक के ऊपर, बहुत बेहतरीन yojna. पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट पीएम गति शक्ति मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। गति शक्ति तो आपको बिना करे जाना ही नहीं है, गति शक्ति आप लोग अच्छे से करना। गाइस यहाँ पर बात हुई इंडिया स्टैक के बारे में, ठीक है, किसके बारे में बात हुई? India stack. Now what is India stack? India stack is a set of APIs, application program interface, APIs के बारे में बात हुई। नो एपीआई क्या होते हैं? देखो मान लो कोई ऐसे सॉफ्टवेयर बना तो उसके पीछे का एप्लीकेशन प्रोग्राम इंटरफेस होता है, वो सोर्स कोड होता है जिसके ऊपर वो आधारित बना है। किसी को अगर वो मिल जाए तो वो उसकी मदद से अपना भी सिमिलर काइंड ऑफ चीज़ें कर सकता है और जो गलतियाँ हैं वो भी सजेस्ट कर सकता है। तो इंडिया स्टैक के अंदर हो क्या रहा है? इंडिया स्टैक वो एपीआईज का, वो एपीआईज का एक सेट है जो गवर्नमेंट, बिजनेस, स्टार्टअप और डेवलपर्स को हेल्प कर रहा है कि जो भी डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है या नॉलेज है वो जो एपीआई के अंदर है उसका इस्तेमाल करके हमारे देश की कुछ जो प्रॉब्लम्स हैं कि हम प्रेजेंसलेस हैं, पेपरलेस, कैशलेस डिलीवरी सर्विसेज हम देना चाहते हैं, उनको सॉल्व करने में मदद कर सकते हैं। ठीक, क्लियर एवरीवन? ठीक है, तो इसमें काफ़ी सारी लेयर हैं, एक प्रेजेंस लेयर है, पेपरलेस लेयर है, कैशलेस लेयर है। अब एपीआई जो इंडिया स्टैक के अंदर है वो कौन-कौन से हैं? देखो आधार है, Aadhaar is important part. Aadhaar के ई के वाई सी का एपीआई है, e sign, digital, digital locker, UPI, तो इन सब चीज़ों के बारे में। ठीक, अब इस पूरे के पूरे आर्टिकल के अंदर तीन चीज़ों का स्पेशली मेंशन हुआ, इनको आप लोग पढ़ोगे, एनपीसीआई, जनधन और रुपे कार्ड, वेरी इंपॉर्टेंट। चलो जी, आजकल हम लोग इसके बारे में बहुत बात कर रहे हैं। ONDC, ONDC, open network for digital commerce, important. Now what is ONDC, what is open network for digital commerce, ये है क्या, काम क्या कर रहा है? आज आप अमेज़ॉन पे जाते हो, कोई भी चीज़ सर्च करने के लिए तो आप अमेज़ॉन पे एज अ बायर रजिस्टर्ड होते हो, है ना। You need to be registered buyer कि आप ख़रीद रहे हो। ऐसे रजिस्टर्ड सेलर भी होते हैं, वही अमेज़ॉन पे बेच सकते हैं। तो आप जब कोई सामान सर्च करते हो तो वो जो रजिस्टर्ड सेलर ने अगर वो सामान लिस्ट किया हुआ है तो वही सामान आपके सामने आ जाता है, ठीक है। यही होता है अब तो जनरली। सिमली फ्लिपकार्ट पे करोगे तो फ्लिपकार्ट का आप बायर होगे और फ्लिपकार्ट के जो सेलर होंगे वो आपको प्रोडक्ट दिखा देंगे। अब ऐसा तो है नहीं कि अमेजोन पे सर्च किया तो फ्लिपकार्ट का सेलर दिखाएगा, पॉसिबल नहीं है। ओएनडीसी में हम लोग यही प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं कि आप ओएनडीसी में जाके अगर आपने मान लो अपने लिए शूज़ सर्च किए तो फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, मीशो, मिंत्रा सब अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे जितने भी सेलर्स होंगे सबकी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। तो this is what ONDC is. ONDC is freely accessible government backed platform to democratize e-commerce by moving it from a platform centric model to open network for buying and selling of goods and services. ठीक, इसका मेन मकसद है that buyer registered on one participating e-commerce site, for example Amazon, may purchase goods from a seller on another participating e-commerce site like Flipkart. Currently buyer और सेलर सेम ऐप पे होना ज़रूरी है। तो ओएनडीसी एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में इस्टेब्लिश की जाएगी, जो कि लोकल डिजिटल जो कॉमर्स वाली जो स्टोर्स हैं उनको भी डिस्कवर होने की एक अपॉर्चुनिटी देंगी। ठीक, जो ओपन नेटवर्क कॉन्सेप्ट है ये रिटेल सेक्टर से बाहर wholesale, mobility, food delivery, logistic, travel, urban services सब में, सब में आपको चीज़ें प्रोवाइड करेंगी। ठीक, ना ही ओएनडीसी कोई एप्लीकेशन है, ना ही कोई होस्टिंग प्लेटफॉर्म है। All existing digital commerce application and platform can voluntarily choose to adopt this platform, या वो ओएनडीसी नेटवर्क का पार्ट होना चाहते हैं या नहीं। ओएनडीसी का मेन मकसद है ओपन नेटवर्क डेवलप करना, जिससे कि हर एक व्यक्ति के लिए बाय आसान हो, हर एक व्यक्ति के लिए सेल आसान हो। ठीक, जैसे यूपीआई कर रहा है ना, यूपीआई की मदद से किसी भी बैंक के अंदर कोई भी ट्रांसफ़र कर सकता है विदाउट एनी हैसल, है ना, आप किसी से भी पैसे ले सकते हो, वैसे ही। ठीक है, इसको प्रमोट करने की जो जिम्मेदारी है वो दी गई है क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया को, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक, ओपन सोर्स क्या होता है वो मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया। ठीक है, what is open source I have already told you. चलिए गाइज, अप्रैल महीने की yojna के अंदर आपको मिलता है फैसिलिटेट ड्रोन शक्ति के बारे में। नाउ बजट ने बात करी किसके बारे में, ड्रोन शक्ति स्कीम के बारे में। देखो, हम लोग ड्रोन शक्ति स्कीम के अंदर ड्रोन को एज अ सर्विस हमारे देश के अंदर इंट्रोड्यूस करने की बात कर रहे हैं। नाउ ड्रोन्स कैसे बेनिफिशियल है? Drone Shakti initiative has been aimed to promote and facilitate drone as a service through startups.
ठीक, ड्रोन एज अ सर्विस का मतलब है जैसे हम लोग दवाइयाँ पहुँचा रहे हैं ड्रोन की मदद से ऐसे ऐसे इलाकों में जहाँ पर हम लोग नहीं पहुँच सकते। आजकल तो पिज़्ज़ा डिलीवरी भी हो रही है, है ना। तो ड्रोन्स का इस्तेमाल इंसेक्टिसाइड, न्यूट्रिएंट्स पहुँचाने के लिए भी किया जा रहा है ना, स्प्रे किए जा रहे हैं इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड एग्रीकल्चर सेक्टर में। इसके साथ गवर्नमेंट ने प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव भी ड्रोन्स के लिए चलाई है, जैसे ड्रोन की मैन्युफैक्चरिंग हमारे देश में और आसान हो। तो drone Shakti initiative is doing nothing, drone को एज अ सर्विस फीचर करने की कोशिश कर रही है। नो दोस्तों, इसी आर्टिकल के अंदर बात हुई सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस के बारे में, क्योंकि अभी तक हम लोग देखो कितने एडवांस हो गए हैं और हम लोगों ने सॉफ्टवेयर की वजह से हम लोग एडवांस हुए हैं कि इंडिया सॉफ्ट इंडिया की जो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री है, हम लोग सॉफ्टवेयर को एज अ सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। इंडिया इसका लीडर बन चुका है सॉफ्टवेयर वाली स्पेस में। वही स्पेस हम लोग ड्रोन के अंदर भी ऑक्यूपाई करने की कोशिश कर रहे हैं, ड्रोन एज अ सर्विस। ठीक ठीक, आजकल आप देखो ना, वेडिंग्स के अंदर ड्रोन की सर्विस का इस्तेमाल हो रहा है फोटोग्राफी के लिए, पेस्टिसाइड स्प्रे करने के लिए, surveillance of oil pipeline in dense forest, जहाँ पे इंसान नहीं पहुँच सकता इजीली वहाँ पे हमारे ड्रोन्स उड़ते उड़ते पहुँच जाते हैं। तो ये वाली सारी चीज़ें क्लियर। चलो गाइज, आपके स्क्रीन पर जो पेज आ रहा है, अब आप इसे पॉज करके आराम से पढ़ सकते हो। ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से लिंक्ड है और इसके अंदर कुछ चीज़ों के बारे में मेंशन है, जैसे Aspire, Exemplar, New India Literacy Programme, Operation Digital Board, Pradhan Mantri Poshan Shakti Nirman, Pradhan Mantri Innovative Learning Programmes, Strengthening Teaching Learning and Result for Stars States, sorry, जिसको हम लोग स्टार्स प्रोग्राम के नाम से जानते हैं। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो या पॉज करके देख लो। मूविंग ऑन गाइस, अगला आर्टिकल हमें यहाँ पर देखने को मिलता है डिजिटल करेंसी के ऊपर। डिजिटल करेंसी जिसको हम लोग सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी के नाम से जानते हैं, सीबीडीसी के नाम से जानते हैं। CBDC central bank digital currency, हमारे जो रुपी है उसका ये मान लो डिजिटल वर्जन है और ये भी ब्लॉकचेन और बाकी सारी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहा है। इसके लिए Reserve Bank of India Act 1934 के अंदर भी हम लोगों ने करेंटली अमेंडमेंट कर दिए हैं। ठीक, ये हम लोगों ने ऑलरेडी कर दिए। ठीक है, चलो moving on. What is CBDC? What is central bank digital currency? Now guys, CBDC एक चीज़ याद रखना, इसको हम लोग ई रूपी कहते हैं।
एक और चीज़ है जिसको हम लोग ई रूपी के नाम से जानते हैं, इसको एन पी सी आई ने लॉन्च किया है और ये एक वाउचर बेस्ड सिस्टम है, एक वाउचर मॉडल है, है ना, ये अलग है। ई रूपी जैसे हमारे रुपीज़ को ही हम लोग जो है डिजिटल ट्रांजैक्शन करते हैं ना, उसी को एक कॉइन में कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है। It's, it's is like a digital token, nothing but a digital token similar to but not the same as crypto currency, क्योंकि इसकी जो वैल्यू है वो हमारे देश की जो फिएट करेंसी है उसके जैसी है, गवर्नमेंट मैंडेट मिलता है, ठीक। टोकन बेस्ड सीबीडीसी है तो क्या होगा कि इसके अंदर बैंक अकाउंट की भी ज़रूरत नहीं है। A person can buy with CBDC much like payment made in cash. ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बैंक अकाउंट होना चाहिए। जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स की पब्लिकेशन तीन अलग-अलग तरीके के वेरिएंट के बारे में बात करती है सीबीडीसी के, that is account based, token based और होलसेल बेस्ड, ठीक है। अकाउंट बेस्ड जहाँ पे लोग अपना अकाउंट ओपन करके इस तरीके से ट्रांसफ़र कर सकते हैं account to account. Token based जिसके अंदर डिजिटल कैश आप लेकर चल सकते हो, रिटेल में आप उससे पे खरीद सकते हो, बेच सकते हो, उसमें बैंक अकाउंट होने की ना दूसरे के लिए ज़रूरत है ना तुम्हारे लिए ज़रूरत है। और होलसेल के अंदर कि होलसेल सेटलमेंट जैसे इंटर बैंक पेमेंट है, क्रॉस बॉर्डर पेमेंट है, उसके लिए भी आप लोग सीबीडीसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लीन, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलो इसके साथ साथ दोस्तों एक इंपॉर्टेंट लाइन इस, अ, मैगजीन के अंदर कि compare to bitcoin which is known to be notoriously energy inefficient, क्योंकि बिटकॉइन में आपको माइन करना पड़ता है और उसके लिए सुपर कंप्यूटर्स या बहुत सारे कंप्यूटर जब आप लोग लगाते हो बहुत सारी एनर्जी खर्च हो जाती है। सीबीडीसी यहाँ पर कहीं ना कहीं एनवायरमेंटली सस्टेनेबल है, ठीक है, इट इज़ एनवायरमेंटली सस्टेनेबल। और जो हम लोग आज, आज भी पेपर इकोनॉमी के ऊपर इतने डिपेंडेंट हैं, करेंसी टू जीडीपी रेशियो को कम करने में भी सीबीडीसी हमारी मदद करेगा। चलिए गाइस, यहाँ पर बात हुई स्टार्टअप इन स्पेस टेक के बारे में, ये एक और इम्पॉर्टेंट पेज था। यहाँ पर इन स्पेस के बारे में बात हुई। गाइस देखो, मेरा ही, मैं यहाँ पे सिर्फ आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता रहा हूँ, पढ़ा आपने ऑलरेडी है ही, ठीक है, और नहीं पढ़ा है तो उसके ऊपर आपको ध्यान देना है, अभी आपके पास समय है। Indian National Space Promotion Authorisation Centre in space, department of space के अंदर कॉन्स्टिट्यूट किया गया। क्यों किया गया कि जो नॉन गवर्नमेंटल प्राइवेट एंटिटीज़ हैं, प्राइवेट एंटिटीज़ हैं, नॉन गवर्नमेंटल प्राइवेट एंटिटीज़ हैं, उनको permit, regulate, promote, monitor, supervise करने के लिए स्पेस एक्टिविटीज़ के अंदर इंडिया में। क्या बताया मैंने आपको, इसरो और प्राइवेट सेक्टर के बीच में एक ब्रिज का काम इन स्पेस कर रहा है।
ठीक है। अब यही अटल इनोवेशन मिशन को देखें तो अटल इनोवेशन मिशन का मेन मकसद है एंटरप्रेन्योरशिप और इनोवेशन हमारे देश के अंदर बढ़ाना। स्पेस टेक के अंदर भी they are playing very important role. जैसे हम लोगों ने अटल टिंकरिंग लैब्स बनाई हैं अटल इनोवेशन मिशन के अंदर, इसरो के साथ और सीबीएसई के साथ कोलैबोरेट होकर हम लोगों ने एटीएल स्पेस चैलेंज भी कराया था, जहां पर बच्चों को देखा गया कि किन बच्चों का स्पेस में इंटरेस्ट है। ठीक, ऐसी अटल इंक्यूबेशन सेंटर्स बनाए गए हैं जिससे बच्चों को स्पेस टेक के बारे में भी जानकारी दी जा सके और भी फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी के बारे में जानकारी इन अटल इंक्यूबेशन सेंटर्स के अंदर दी जा रही है। तो इम्पॉर्टेंट है ये अनेक स्कीम, ठीक, Anek arise scheme. Anek arise programme of aim is in associate with ISRO. इन्होंने प्रपल्शन, जियोस्पेशियल और application for robotics, augmented reality, virtual reality launch करी थी, जिससे स्पेस सेक्टर के अंदर हम लोग जो हमारे यूथ है, जो बच्चे हैं, उनको बढ़ावा दे सकें। क्लियर? गुड। गाइस, जब आप मेकी yojna के अंदर आते हो तो इसके अंदर बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, but in terms of social security. ठीक है, जैसे कैच द रेन प्रोग्राम है, ठीक है, तो आपको नेशनल वाटर मिशन आपको अच्छे से करके जाना है। करेंटली तो इसका थर्ड फेज चल रहा है, याद रखना, कैच द रेन का थर्ड फेज। अब यहाँ बॉक्स पे आ जाओ, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें लिखी हैं, याद रखना। इंडिया को जो रेनफॉल इंडिया को मिलती है वो तीन गुना है जितना इंडिया कंज्यूम करता है। हमारे यहाँ पे इफेक्टिव कंजम्पशन नहीं है, ये एक बड़ा इशू है, इसलिए we should focus on water security, जैसे फूड सिक्योरिटी पे करते हैं, इसलिए रेन वाटर के ऊपर इतना फोकस किया जाता है। ठीक है, बाकी पॉज करना और ध्यान से देखना, पढ़ना। ठीक, moving on. Now CARA, CARA is a very important agency. It is central adoption resource authority. हमारे देश में जो अडॉप्ट किए जाते हैं बच्चे, उसको कैसे अडॉप्ट होना है, क्या-क्या प्रोसीजर है, उसकी रूल्स, रेगुलेशन, गाइडलाइंस, वो सब प्रोवाइड करने के लिए कैरा है। कैरा एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, याद रखना, इट्स अ स्टैट्यूटरी बॉडी जिसको 2015 के अंदर बनाया गया था। ठीक, और ये ministry of women and child development के अंदर काम करती है। It's a nodal body for adoption of Indian childrens and it's mandated to monitor and regulate in country and inter country, in country and inter country adoption को ये मैनेज करती है। मतलब देश के अंदर भी या देश के अंदर कोई देश के बाहर से अगर किसी, किसी को भी अडॉप्ट कर रहा है, उस सिचुएशन के अंदर भी ये रेगुलेट करती है। ठीक है, ये एक सेंट्रलाइज डिजिटल डेटाबेस भी बनाती है बच्चों का और प्रोस्पेक्टिव पेरेंट्स का, एंड अच्छे से रेगुलेट करने की कोशिश करती है। और प्रॉब्लम यही है हमारे देश में अडॉप्शन की बहुत लंबी लाइन है। एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक कैरा, इंपॉर्टेंट पेज है ये आपके लिए दोस्तों। मिनिस्ट्री ने वेलफेयर, डेवलपमेंट और प्रोटेक्शन बच्चों के लिए मेन तीन इंपॉर्टेंट अम्ब्रेला स्कीम्स चला रखी हैं, मिशन वात्सल्य, मिशन पोषण, मिशन शक्ति। ना तीनों इंपॉर्टेंट हैं, तीनों के ऊपर आप लोग ध्यान देंगे। मिशन वात्सल्य मेन मकसद कि हमारे जो बच्चे हैं, जो चिल्ड्रंस हैं, they should be recognised as an asset, as an asset by the policy makers. Main मकसद है उनके हेल्दी और हैप्पी चाइल्डहुड को फोकस करना, ठीक। Delivering the mandate of juvenile justice act, achieving sustainable development goal. Prime objective है कि जो भी गैप्स हैं विमेन एंड चिल्ड्रन के विमेन एंड चिल्ड्रन के स्कीम्स में, प्रोग्राम्स में, जेंडर इक्वलिटी में, चाइल्ड सेंट्रिक लेजिस्लेशन लेकर आनी है, न्यू पॉलिसीज़, न्यू प्रोग्राम्स लेकर आने हैं, उसके ऊपर फोकस करना। फिर आता है मिशन पोषण, जो कि फोकस कर रहा है न्यूट्रिशनल सपोर्ट प्रोग्राम्स पे, कि जो भी न्यूट्रिशन के माल न्यूट्रिशन का इशू है, मान लो एडोलेसेंट गर्ल्स के साथ एनीमिया का इशू है, प्रेग्नेंट विमेन, लैक्टेटिंग मदर्स के साथ इशू है, तो उनकी हेल्थ के ऊपर ध्यान देना, उनकी वेलनेस, उनकी इम्यूनिटी के ऊपर ध्यान देना। तो यहाँ पर मेन मकसद है quality and delivery of food under supplementary nutrition programme. Mission Poshan के अंदर nutritional norms, standard, equality, testing, इन सब के ऊपर ध्यान दिया जा रहा है। इसके अंदर जो स्कीम सब सबज्यूम की गई हैं वो है पोष-, पोषण के अंदर आंगनबाड़ी, एडोलेसेंट गर्ल्स, पोषण अभियान, ऐसी बहुत सारी चीज़ें। गाइस सिमिलरली एक मिशन शक्ति भी है। मिशन शक्ति एक citizen centric lifestyle support programme है महिलाओं के लिए, जिसके अंदर हम लोग women care, safety, protection, rehabilitation और एम्पावरमेंट के ऊपर फोकस कर रहे हैं। इसको दो सब स्कीम के अंदर डिवाइड किया गया है, संभाल और सामर्थ्य। याद रखना, संभाल और सामर्थ्य। संभाल के अंदर सब स्कीम के अंदर one stop centre, 181 helpline, Beti Bachao Beti Beti Padhao जैसे प्रोग्राम आते हैं। और सामर्थ्य, सामर्थ्य के अंदर यहाँ पर एम्पावरमेंट ऑफ विमेन, उज्ज्वला, स्वाधार गृह, वर्क, वुमेन वर्किंग हॉस्टल, ऐसी चीज़ें आती हैं। ठीक, इसके साथ साथ अब तो हम लोगों ने हमारे देश में नारी अदालत भी खोल दी है, जिससे कि विमेंस के लिए डिस्प्यूट रेजोल्यूशन आसान हो। नेशनल क्रेच स्कीम है बच्चों के लिए, प्रधानमंत्री वायु वंदना योजना है, मातृ वंदना योजना है, यहाँ पे आई सी डी एस स्कीम है, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम है, इनके ऊपर भी फोकस किया जा रहा है। तो these are also important points जो prelims के लिए आपको याद रखने हैं। ठीक guys, moving on, national sports policy के बारे में भी मेंशन था।
So to promote sports, encourage talented youth, sports policy हमारे देश के अंदर 2001 के अंदर आई थी, 2001 के अंदर आई थी नेशनल स्पोर्ट्स पॉलिसी, ठीक, जिसका मेन मकसद था ब्रॉड बेसिंग और अचीविंग एक्सेलेंस। तो यहाँ पर ना तीन इम्पॉर्टेंट, अ, खेल अवार्ड्स के बारे में बात की गई, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न, अर्जुना अवार्ड और द्रोणाचार्य अवार्ड। याद रखना, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न ध्यानचंद जी के नाम पे रखा गया है, जो कि हमारे देश के लेजेंडरी हॉकी प्लेयर हैं, और ये हमारे देश का बिगेस्ट स्पोर्ट अवार्ड है, ठीक। अब ऐसा नहीं है कि हॉकी, अ, के लेजेंड के नाम पे रखा गया है तो सिर्फ हॉकी प्लेयर को दिया जाता है, नहीं, ये सबको दिया जाता है। और इसके पहले रेसिपिएंट हमारे ग्रैंड मास्टर विश्वनाथ आनंद जी थे। He plays chess. Arjuna award best sporting talent को दिया जाता है, पिछले 4 साल की परफॉर्मेंस देखकर 15 लाख रुपए साथ में दिए जाते हैं। और द्रोणाचार्य अवार्ड गुरुओं को दिया जाता है, ठीक है, वो गुरु जिनके बच्चों ने डोमेस्टिक और इंटरनेशनल लेवल पे अच्छा परफॉर्म किया है, ठीक, उनको यहाँ पर दिया जाता है। मूविंग ऑन, अ, जून की yojna देखते हैं। आज के सेशन की हमारी लास्ट yojna होने वाली है। इसके अंदर फोकस किया गया कुछ टर्म्स के ऊपर, ठीक है। सबसे पहले आपको दो टर्म के ऊपर फोकस करना है, एक है ब्लॉकचेन, दूसरी है NFT, non fungible tokens. What is blockchain? Blockchain is a technology जिसके अंदर हम लोग एक डिजिटल लेजर, एक ऑनलाइन बही खाता टाइप ऑफ क्रिएट कर रहे हैं। जब भी कोई चीज़ एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफ़र होती है तो उस समय पर इट इज़ एनक्रिप्टेड, जिससे ट्रांसफ़र सेफ हो, और एक नया ब्लॉक ऐड हो जाता है जो प्रीवियस रिकॉर्ड्स हैं उसके आगे, जो कि नॉन डिलीटेबल नॉन एडिटेबल होता है, जिससे कि सारी जानकारी भी सेफ रहे। What is non fungible token? You all know, कोई भी चीज़, किसी भी तरीके की चीज़ को अगर हम लोग डिजिटल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देते हैं तो वो नॉन फंजिबल टोकन कहलाता है। और आजकल NFT has been a big thing. तो इन दोनों चीज़ें ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपको इनको पूरी डीपली कवर करना ही करना है। तो इंपॉर्टेंट टर्म्स जो आपको कवर करनी है जो इस जून की वाली yojna के अंदर हैं वो है blockchain, NFT, metaverse, quantum computing, cloud computing, IoT और artificial intelligence. Clear everyone? Clear? ना यहाँ पर मैं आपको फिर भी कुछ एक एनएफटी के बारे में पॉइंट बता देता हूँ। देखो, अगर किसी को स्क्रीनशॉट लेना है, कुछ लेना है तो वो भी ले सकता है। एनएफटी क्या है? It is a token. Token कुछ भी, piece of art, music melody, video, game, physical object, कुछ भी हो सकता है। इवन किसी कंसर्ट की टिकट तक हो सकती है, ठीक है। चलो ये पढ़ लेना, ये पढ़ने हैं आपको, नहीं पढ़े हो तो वापस रिवाइज करना, मैं बता रहा हूँ इनसे ये सबसे हॉट टॉपिक्स हैं। चलो guys, capacity building commission, basically this article is focusing on mission Karmayogi.
This is focusing on mission Karmayogi. मैंने आपको अपनी क्लासेस में ये बहुत बारी पढ़ाया है, जो भी यहाँ पे मेरे स्टूडेंट्स हैं। पिछले साल 59 क्वेश्चंस आए थे प्रीलिम्स में, इस बार उससे ज़्यादा एक्सेप्ट कर रहा हूँ, एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मैं। National programme for civil services capacity building, और इसके अंदर what the government is doing कि ब्यूरोक्रेसी को हमें टारगेटेड करना है, रोल बेस्ड करना है, हमारे सिविल सर्वेंट्स को ट्रेनिंग देनी है, एक यूनिफॉर्म ट्रेनिंग स्टैंडर्ड लेकर आना है जिससे कि वो न्यू इंडिया के विजन के लिए काम कर सके। दुनिया की best of the best practices हमें अडॉप्ट करनी है, ठीक है। To make Indian civil servants more constructive, imaginative, innovative, proactive, professional, progressive, energetic, enabling, transparent and technology enabled. Guys, इस मिशन के अंदर कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन भी बनाई गई थी, याद रखना, कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन बनाई गई। इंडियन गजेट के अंदर इसके बारे में मेंशन किया गया था as the custodian of civil services capacity building ecosystem, जो बहुत सारे काम करेगी, जैसे कैपेसिटी बिल्डिंग प्लान बनाना, एचआर पॉलिसी बनाना, ठीक। आई गॉट कर्मयोगी जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है जिसमें कि सारे ब्यूरोक्रेट्स आपस में बात भी कर सकते हैं और इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस के बारे में डिस्कस कर सकते हैं, ठीक। इसके साथ साथ लर्निंग रिसोर्सेज देखना, फंक्शनल सुपरविजन करना, नॉलेज पार्टनर क्रिएट करना, तो ये सारे काम कौन करेगी? Capacity building commission. Very good, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो, पढ़ लो ना। दोस्तों, जन सुरक्षा के लिए गवर्नेंस माइलस्टोन तीन इंपॉर्टेंट स्कीम के बारे में मेंशन किया जून की yojna ने: अटल पेंशन yojna, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा yojna, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा yojna। नाउ इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या है अटल पेंशन yojna के अंदर, ध्यान से आ जाओ, इसके अंदर मिनिमम गारंटी मिलेगी पेंशन की 60 साल की उम्र के बाद 1000 से लेकर 5000 रुपये तक की पर मंथ। पर इसके लिए 18 साल की उम्र के बाद और 40 साल की उम्र से पहले जिसके पास भी बैंक या पोस्टल अकाउंट है उनको कुछ पैसे जमा कराने होंगे। ये PFRDA कंट्रोल कर रही है, pension fund regulatory development authority of India इसको रेगुलेट कर रही है। It's a important social security scheme. Age याद रखना 18 से 14 के बीच में अटल पेंशन yojna, ठीक। मूविंग ऑन, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा yojna, इसके अंदर 2 लाख रुपए का लाइफ कवर दिया जाता है इन केस ऑफ डेथ, और प्रीमियम इसमें 330 रुपये पर एनम भरना पड़ता है। इसको कोई भी व्यक्ति ज्वाइन कर सकता है जिसकी उम्र 18 से 50 साल के बीच में है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा yojna के बारे में बात करें, इसके अंदर दो लाख रुपए का डेथ और डिसेबिलिटी कवर प्रोवाइड कराया जाता है और इसे कोई भी ज्वाइन कर सकता है जो 18 से 70 साल के बीच में हो, 18 टू 70। याद रखना ये एक साल का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस स्कीम है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना 18 टू 70, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना 18 टू 50, अटल पेंशन योजना 18 to 40 years. Clear? Good guys, important है मुरेन yoga mats. Muren yoga mats Assam से बिलोंग करती हैं। द्योपर बील वेटलैंड जो असम के अंदर है, वहाँ से फिशिंग कम्युनिटी मटेरियल निकालती है और उसके बाद ये मुरेन योगा मैट्स बनाते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इन योगा मैट्स के बारे में डिस्कस किया था, इसलिए एग्ज़ाम के लिए रेलिवेंट हो गए हैं। ठीक है। एंड ये जो योगा मैट्स हैं ये वेस्ट टू वेल्थ थीम के अंदर डेवलप किए जा रहे हैं एंड दे आर प्रॉपरली आत्मनिर्भर। ठीक, गुड। चलिए गाइस, ये जो हमारा आज का सेशन था, इसमें जो जो चीज़ें मैंने आपको बताई वो इम्पोर्टेंटली देख लेना, ठीक, उनको कर लेना। बाकी आप जिस चैनल पे देख रहे हो मेरे Brahmastra UPSC के, उसको, उसके ऊपर एक Telegram का लिंक भी होगा, नहीं भी पता है तो भी आप Telegram पे सिर्फ इतना डाल देना विदाउट एनी गैप, ऐसे ब्रह्मास्त्र और कैपिटल में यूपीएससी ग्रुप में मिल जाओगे। यहाँ पे आपको बहुत सारी फ्री चीज़ें मिलती हैं, वहीं पे इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। जुड़ने के लिए धन्यवाद। Do not forget to like, share and subscribe. Bye bye, take.